उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के वक्त यूपी में का बा गाना काफी सुर्खियों में रहा। इसको गाने वाली नेहा सिंह राठौर भी काफी चर्चा में रही। इस दौरान उन पर बीजेपी विरोधी होने का भी टैग लगा था। वहीं कई बार उनके राजनीति में आने की अटकलें चली, लेकिन उन्होंने इस सवाल पर खुद जवाब दिया है। एक शो बैठक के दौरान नेहा सिंह राठौर से इससे जुड़ा सवाल किया गया। उनसे सवाल किया गया कि अटकलें हैं कि नेहा आरजेडी ज्वाइन करने वाली हैं, तो क्या आपका किसी पार्टी के लिए सॉफ्ट कॉर्नर है या कभी हम आपको राजनीति में देखेंगे? तब नेहा सिंह राठौर ने कहा, जब मैंने बिहार में काबा गाया था तो लोगों ने कहा था कि मैं आरजेडी की एजेंट हूं। जब मैंने यूपी में काबा गाया तो लोगों ने कहा कि मैं सपा की एजेंट हूं। गायिका ने आगे कहा, मेरा ये मानना है कि हम जो सत्ता में रहेगा उससे सवाल पूछेंगे, विपक्ष से हम क्या सवाल कर दें, उसके पास कुछ भी नहीं है। आरजेडी का एजेंट मैं होती तो मैंने एक लाइन गाई थी कि पंद्रह साल चाचा थे और पंद्रह साल पापा। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी मुझे एजेंट बनाएगी और पैसा भी देगी तो ये लाइन बर्दाश्त करेगी। ये तो सीधा लालू जी के ऊपर तंज है, एक लड़की जो स्वच्छ भारत मिशन के ऊपर गीत गा रही है। उन्होंने आगे कहा, स्वच्छ भारत मिशन को प्रमोट करने के लिए गाना गाने वाली लड़की बीजेपी विरोधी है। अगर आप इस वक्त मुझसे पूछें, मैं कहूंगी कि अगले पाँच या दस साल तक भोजपुरी के लिए और उसकी गरिमा के लिए लड़ते दिख रही हूं। मैं भोजपुर में रोज नए गीत लिखते और गाते दिख रही हूं। बता दें कि नेहा सिंह राठौर बीते दिनों जब भारत जोड़ो यात्रा यूपी पहुंची तो वे शामिल हुई थी।